टेलिविजन दुनिया में नागिन 6 का शांदार आगाज हो चुका है आप दिख चुके हैं पहला एपिसोड इस बार नागिन की एंट्री एक खास मकसद से हुई है अपकी बार फर्क ये है कि नागिन इस दफा खुद का बदला लेने नहीं बलकि हिंदुस्तान के दुश्मन का खात्मा करने आएगी चली जानते हैं कि इस रविवार के यनि संदे के एपिसोड में नागिन 6 में क्या हुआ संदे एपिसोड की शुरुआत प्रोफेसर और शेष नागिन की बातचीत के साथ होती है बदले की आग में जल रही शेष नागिन प्रोफेसर से कहती है हजारों साल की तपस्या के बाद जो शक्तियां उसे मिली है वो उसे असुरों को मार कर देख्ष की रख्षा करेगी वीगन एपिसोड में तेज़सरी प्रकाश और सिंबा नागबाल का मिलन हो गया है जी आग तेज़सरी प्रकाश है प्रथा और सिंबा है रिशव गुजराल पहले दोनों शिव मंदिल पूजा के लिए पहुचते हैं लेकिन वहाँ पर दोनों आस पास होकर भी मिल नहीं पाते इसके बाद प्रथा इंटर्व्य के लिए जा रही होती है तब ही उसे पहाडियों के पास बचाओ बचाओ ऐसी आवाज सुनाई देती है इंटर्व्य के लिए ना जाकर रिशव और उसके भाई रितेश की जान बचाती है प्रथा इस आसे के बाद रितफ और रिशब और रितेश प्रथा का शुक्रिया आदा करते हैं और वहीं शेश नागिन बीच रास्ते में तिनों को लिफ्ट देने पहुँझाती है हाला कि प्रथा गारी रुकवा कर बीच में ही उतर जाती है जो दोनों ही भाईयों को काफी अजीब सा लगता है शो में औरवशी धोलकिया की एंट्री हो चुकी है औरवशी धोलकिया शो में गुजराल परिवार की फैमिली फ्रेंड और वरशी बनकर आई है वही प्रथा भी गुजराल परिवार के फंक्शन में हाउस हेलपर की नौकरी लेकर पहुशती है गुजराल परिवार में प्रथा की जॉब का पहला दिन था और उसी दिन उस पर चोरी का इल्जाम लगता है जिया नौकरी बचाने के लिए प्रथा जैसे ही मैनेजर के पास रूम में पहुशती है वहाँ शेश नागिन पहले से ही मौजूद होती है जो मैनेजर की गंदी हरकत के लिए उसे सबक सिखाने आई है इसी दोरान प्रथा शेश नागिन का असली रूप देखकर दंग रह जाती है देखना दिल्चस होगा कि ये सब जानने के बाद अगले एपिसोड में प्रथा का क्या रियक्शन होता है वो शेश नागिन क्या सच बताती है या फिर अपनी इस जॉब को बचाने के लिए और क्या करती है ये देखने के लिए हमारे अगले एपिसोड अगले ट्विस्ट का इंदिजार कीजिए